नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
कनाडा में अपने घर के बाहर हुई फायरिंग के बाद से मशहूर पंजाबी सिंगर गिप्पी ग्रेवाल हैरान हैं। इस घटना के तकरीबन 11 घंटे बाद गिप्पी ग्रेवाल मीडिया के सामने आए और अपने घर पर हुई फायरिंग की पुष्टि की। गिप्पी ने सोशल मीडिया पर इस फायरिंग को लेकर गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के नाम से डाली गई पोस्ट पर भी हैरानी जताई। गिप्पी ग्रेवाल ने कहा कि उनके घर के बाहर कनाडा के समय अनुसार मध्यरात्रि साढ़े बारह बजे से एक के बीच फायरिंग हुई। उनका ये नया घर वेस्ट वैंकूवर में है। घटना के समय वो खुद घर पर मौजूद नहीं थे। हमलावरों ने उनकी गाड़ी और गैरेज को निशाना बनाया। गोलियां उनकी कार और गैरेज की दीवारों पर लगी। गिप्पी ने कहा कि इस घटना के बाद से वे ये सोच सोच कर शॉक्ड हैं कि उनके साथ हुआ क्या। उनकी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं है और न ही किसी से कोई कंट्रोवर्सी है। गिप्पी ग्रेवाल ने बताया कि उनके घर पर फायरिंग के बाद लॉरेंस की तरफ से सोशल मीडिया पर डाली गई पोस्ट से भी वह हैरान रह गए। वो अभी भी समझ नहीं पा रहे हैं कि उनके घर पर फायरिंग क्यों करवाई गई। वहीं लॉरेंस के बारे में गिप्पी ने कहा कि आज तक उन्हें लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से कभी कोई धमकी नहीं आई। उन्हें अभी कोई फोन भी नहीं आया। इस फायरिंग के बाद या इससे पहले भी किसी का कोई कॉल नहीं आया। गिप्पी ग्रेवाल ने मशहूर बॉलीवुड स्टार सलमान खान के साथ दोस्ती की बात से भी इनकार किया। गिप्पी ने कहा कि वो अपने पूरे जीवन में सिर्फ दो बार सलमान खान से मिले हैं। पहली बार जब वो बिग बॉस सीरियल में गए थे और दूसरी बार तब जब सलमान खान उनकी फिल्म मौजा ही मौजा के ट्रेलर लॉन्च पर आए। उनकी सलमान खान के साथ कभी कोई दोस्ती नहीं रही।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।